तो क्या आप भी अपने व्रत में आलू खा खा कर बोर हो गए हैं? तो चलिए बनाते हैं ये बेहतरीन नाश्ता जिसको आप आराम से अपने व्रत में खा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे चैनल Kusum ki rasoi पर। तो आज हम बनाने वाले हैं सभी के all time favourite sabudana vada. और अगर इस sabudana vada को आप मेरी रेसिपी के साथ बनाएंगे तो आपके sabudana vada हमेशा परफेक्ट ही बनेंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे एक मिक्सी जार और उसके अंदर हम डाल लेंगे रोस्टेड मूंगफली और उसको हमें दरदरा पीस लेना है। और देखिए इसका अच्छे से पाउडर बना लेने के बाद इसको हम साइड में रख देते हैं। इसके बाद हम इस्तेमाल करेंगे साबूदाने का, जिसको मैंने चार से पाँच घंटे पहले ही भिगो के रख दिया था और ये अच्छे से गल भी चुके हैं। एंड इसको अब हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक थाली के अंदर। और यहाँ पे आप जितने लोगों की क्वांटिटी के लिए बना रहे हैं उतना साबूदाना इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड फिर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ उबला हुआ आलू, जिसको मैंने अच्छी तरह से मैश कर लिया था। एंड इसको हम इसके अंदर डाल देते हैं और इसे मिक्स करने में हमें आसानी हो इसलिए इसको मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक बड़े बर्तन में। फिर हमने जो मूंगफली का पाउडर बनाया था वो डाल देंगे और साथ ही में डालेंगे सेंधा नमक। एंड यहाँ पे आप नमक ज़रूरत अनुसार डाल दीजिए। एंड फिर हम डालेंगे इसके अंदर एक चम्मच चिली फ्लेक्स। फिर इसमें डाल दीजिए आधी चमची काली मिर्च और तीन चौथाई चम्मच जीरा पाउडर। फिर सभी चीज़ों को डाल लेने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और देखिएगा दोस्तों, इस प्रोसेस को फॉलो करके आपके साबूदाने बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनेंगे और वो बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। और साथ ही व्रत या उपवास में खाने के लिए तो एकदम परफेक्ट डिश है। इन सबको अच्छे से मिला लेने के बाद हम इसके अंदर डाल लेंगे हरा धनिया पत्ता। फिर इसको भी हम सभी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एंड दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिएगा ताकि वो भी इस रेसिपी को सीख सके और बना सके। फिर मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक थाली जिसके ऊपर मैंने थोड़ा सा तेल लगा के उसको ग्रीस कर लिया था और फिर हमारा सारा मिक्सचर हम इसके ऊपर रख देंगे। फिर अपने हाथों से हम इसको हल्का हल्का दबाते जाएंगे और उसको फ्लैट करते जाएंगे और फिर हाथों की ही मदद से हम इसको दे देंगे एक स्क्वायर सा शेप। वैसे आप चाहे तो इसके गोल गोल वड़े भी बना सकते हैं, बट ऐसे ही बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और उसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। एंड इसको अच्छे से सेट करते जाना है ताकि एकदम टाइटली पैक हो जाए। और देखिए इस तरीके से हमने इसको पूरी तरह से सेट कर लिया है। एंड अब एक चाकू की मदद से हम इसके अंदर से रेक्टेंगल्स कट कर लेते हैं। और देखिएगा दोस्तों, जब इसको हम तलेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं फटेगा और साथ ही में कोई भी तेल नहीं सोखेगा। और किसी को भी ऑयली साबूदाना खाना बिल्कुल भी नहीं पसंद है, तो अगर आप इसको इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपके साबूदाना बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट होंगे। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब हम साबूदाने वड़े बनाते हैं तो वो टूटने लगते हैं और साथ ही में बहुत ज़्यादा तेल पीने लगते हैं। तो हमने इसको पीसेस में कट कर लिया है। तो चलिए बढ़ते इसको फ्राई करने के। तो गैस पे मैंने चढ़ा दिया है एक पैन और उसके अंदर हम डाल लेंगे तीन बड़े चम्मच तेल। फिर तेल के गर्म होते ही आप अपने साबूदाने वड़े उसके अंदर डालते जाइए। और यहाँ पे मेन टिप ये है कि हम इसको शैलो फ्राई कर रहे हैं, डीप फ्राई नहीं करेंगे। एंड आपके पैन में जितने वड़े आ सके आप उतने ही डालिएगा। एंड फिर सारे वड़ों को डाल लेने के बाद आप इसको धीरे धीरे धीमी आंच पे पकाते जाइए। और इसे हमें तेज़ आंच पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर से ही सिर्फ पकेंगे। तो हमें मध्यम आंच पे इसको अच्छी तरह से आजू बाजू पलटते हुए ऊपर और नीचे से अच्छी तरह से इसको फ्राई करते जाना है। और दोस्तों, ऐसा कई बार होता है कि जब हमारे साबूदाने वड़े बन जाते हैं तो बाद में वो सॉगी हो जाते हैं और उनके अंदर की क्रिस्पीनेस एकदम ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पे मेन टिप यह है कि आपको अपने मिक्सचर को गीला बिल्कुल भी नहीं रखना है। आपका जितना ही स्टिफ मिक्सचर रहेगा उतना ही वो कम तेल सोखेगा एंड साथ ही में वो क्रिस्पी भी बहुत रहेगा। और आप देख सकते हैं कि हमारे साबूदाने वड़े में सारे के सारे साबूदाने कितनी अच्छी तरह से खिलकर दिख रहे हैं।
फिर इन सभी वड़ों को अच्छे से सेक लेने के बाद आप इसको एक प्लेट के अंदर निकाल लीजिए और इसी सेम प्रोसेस की मदद से आप अपने सारे बैचेस को अच्छे से फ्राई कर लीजिए। तो देखिए हमारे क्रिस्पी और करारे साबूदाने वड़े बनकर एकदम तैयार हो चुके हैं। और इसकी प्लेटिंग करने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हरी चटनी, जिसको मैंने व्रत में खाने के लिए ही बनाया था। और साथ ही में हमारा एक भी वड़ा बिल्कुल भी नहीं टूटा है और ना ही इसने कोई तेल सोख किया है। और अगर आपको इस चटनी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और ये चटनी तो इस वड़े के साथ बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। फिर इसको फैला लेने के बाद मैं इसके ऊपर रख रही हूँ हमारे साबूदाने वड़े। और हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरी सारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वड़ों को रख देने के बाद इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ी सी और हरी चटनी और फिर आखिर में हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से अनार के दाने। तो जब ये दिखने में ही इतना बढ़िया लग रहा है तो सोचिए खाने में ही कितना ज़्यादा बढ़िया होगा। सो, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।